हेलो फ्रेंड्स, Maa Saraswati Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं शिवांश द्विवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं। Electronics Mechanics टेक्नीशियन एग्ज़ाम के क्रैश कोर्स की आज ये 17 नंबर की क्लास है। ये क्रैश कोर्स आपके ISRO, DMRC, metro, railway और डीआरडीओ जितने भी टाइप के आपके टेक्नीशियन एग्ज़ाम होते हैं उन सभी एग्ज़ाम के लिए है। और आज की क्लास में हम PN Junction Diode के पार्ट टू को कवर करेंगे। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे फॉरवर्ड बाइसिंग, रिवर्स बाइसिंग, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, आइडियल डायोड और जीनर डायोड के बारे में। साथ ही साथ ये भी आपको फैक्ट के माध्यम से बताएंगे कि कहाँ से आपके जो क्वेश्चन हैं वो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। और एक, एक बात, अगर आप हमारे टेक्नीशियन एग्ज़ाम के इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के hand written PDF notes course को ज्वाइन करना चाहते हैं, इसमें आपको कम्प्लीटली थ्योरी मिलेगी कॉम्प्रहेंसिव तरीके से। ये मैंने खुद ही लिखी है ये थ्योरी, हर एक टॉपिक को कवर किया गया है इसमें और आपके जितने भी Syllabus में चैप्टर हैं, टॉपिक हैं, सभी चीज़ों को इसमें कवर किया गया है। इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ क्वेश्चन, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस, इसको भी मैंने Hand written कंप्लीट किया है। और इसके अलावा जो भी आपके न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन आते हैं उन सभी क्वेश्चंस को भी इनको इंक्लूड किया गया है। तो यहाँ से आप इसको कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए आपको दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करना है। बाकी की जानकारी आपको यहीं से प्राप्त होगी और इसी व्हाट्सएप के थ्रू आप इन सभी नोट्स को प्राप्त कर पाएंगे। सो, दोस्तों, आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे बाइसिंग के बारे में। और इससे पहले आपकी जो टेक्नीशियन एग्ज़ाम के लिए ये इलेक्ट्रॉनिक्स की 16 जो क्लास हैं वो अपलोड हो चुकी हैं, तो उनको आप देखना चाहें तो Playlist में जाइए, वहाँ से आप उनके वीडियोस को एक एक करके सीक्वेंस वाइज देख सकते हैं। Playlist जो लिंक है उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें उसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। आज की क्लास में पढ़ेंगे हम बाइसिंग के बारे में। कल तक हमने पढ़ा था कि हमने एक जो हमारा सेमीकंडक्टर मटेरियल था उसमें क्या किया, एक तरफ हमने पी टाइप की डोपिंग कर दी और एक टाइप हमने एन टाइप का मटेरियल बना दिया डोपिंग करके। एन टाइप में हम करते हैं पेंटावैलेंट की डोपिंग और पी टाइप में करते हैं हम ट्राईवैलेंट की। कोई भी मटेरियल जो भी ट्राईवैलेंट होता है उसको यहाँ पे मिला दिया जाता है तो उससे हमारा पी एन जंक्शन तैयार हो जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि पी एन जंक्शन को बाइसिंग करने का मतलब है कि इसको आप कनेक्ट कर रहे हैं बैटरी से या फिर किसी भी ऐसे वोल्टेज से जो कि आप इसके दोनों सिरों पर अप्लाई करना चाहते हैं। तो इसकी यहाँ पर आप जो बैटरी कनेक्ट कर रहे हैं उसके दो टाइप हो सकते हैं। पहला टाइप तो ये हो सकता है कि यहाँ पर इस सिरे पर आप प्लस को कनेक्ट कर दें और इस सिरे पर आप माइनस को कनेक्ट कर दें। इसके अलावा एक दूसरा टाइप ये भी हो सकता है कि यहाँ पर आप माइनस को कर दें और यहाँ पर आप प्लस को कर दें। यहाँ पे माइनस कर दिया, यहाँ पे प्लस कर दिया। तो ये दो टाइप ही संभव हो सकते हैं। इसके अलावा क्या तीसरा टाइप यहाँ पे संभव है? आप बैटरी को किसी तीसरे तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं क्या? तो आप कहेंगे जी नहीं।
तो इन्हीं दो तरीकों को कनेक्ट करने के नाम पर ही इसको, इसकी बाइसिंग के आधार पर इसका दो नाम रखा गया। एक तो इसको फॉरवर्ड बाइस कहा गया और एक दूसरे सिरे को जब हम इसको नेगेटिवली कनेक्ट करते हैं, कहने का मतलब जब बैटरी को उल्टा कनेक्ट करते हैं तो इसको रिवर्स बाइस कहा गया। ऐसा क्यों कहा गया? फॉरवर्ड बाइस इसलिए कहा गया क्योंकि जो इसमें कैरियर्स होते हैं, मेजोरिटी कैरियर्स होते हैं, वो फॉरवर्डली यहाँ पे मूव करते हैं, उनके जो मोबिलिटी आयन होते हैं वो फॉरवर्ड होते हैं और रिवर्स में क्या होते हैं कि वो रिवर्स पीछे की ओर जाते हैं। अभी इसकी वर्किंग को आपको बताएंगे तो उससे आपके और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो सबसे पहले हम फॉरवर्ड वाइस को यहाँ पे देख लेते हैं, इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं ताकि और अच्छे से आपको क्लियर हो सके। फॉरवर्ड वाइस में आप देख सकते हैं कि इसमें क्या किया है कि पी साइड वाले पार्ट को हमने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है और एन साइड वाले पार्ट्स को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है। कल हमने आपको बताया था कि यहाँ पर बीच में एक डिप्लीजन लेयर बन जाती है। क्यों बनती है? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे जो भी उपस्थित हैं एन साइड में और जो होल्स हैं यहाँ पे पी साइड में, जो पास पास के इलेक्ट्रॉन्स या होल्स हैं जंक्शन के पास, वो कोलाइज हो जाते हैं, उनका कोलाइजन हो जाता है, इसकी वजह से वहाँ पे न्यूट्रल चार्ज आ जाता है। इसके अलावा मैंने कल आपको पोटेंशियल बैरियर के बारे में भी बताया था कि इनमें क्या होता है कि इनकी जो जो पी और एन का जंक्शन डायोड है उसका कंसंट्रेट जब हम करते हैं, डोपिंग को मिलाते हैं, तो वो कंसंट्रेशन सही से नहीं हो पाता। इसकी वजह से यहाँ पे जो माइनॉरिटी कैरियर्स रह जाते हैं, यहाँ पे पी साइड के जो भी माइनॉरिटी कैरियर्स होंगे और एन साइड के जो भी माइनॉरिटी कैरियर्स होंगे वो क्या करेंगे कि इस जंक्शन की ओर मूव कर जाएंगे और फिर वो एक दूसरे को आ, क्या करेंगे कि वहाँ के जो चार्ज होंगे उनको अपोज करेंगे, जिसकी वजह से यहाँ पे एक वोल्टेज ड्रॉप यानी कि कह सकते हैं कि एक वोल्टेज जनरेट हो जाता है जिसको पोटेंशियल बैरियर कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो कि आपकी डिप्लीजन लेयर है, पोटेंशियल बैरियर है, ये काफ़ी डीप में कल की क्लास में डिस्कस किया था और मुझे उम्मीद है कि आपने कल की क्लास को देखा होगा तो आपको आगे की चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी। तो यहाँ हमने जैसे ही बैटरी को कनेक्ट किया और बैटरी कनेक्ट करते ही आपको पता है कि यहाँ पे जो मेजोरिटी में चार्जेस हैं वो होल्स हैं और यहाँ पे जो मेजोरिटी में चार्जेस हैं वो इलेक्ट्रॉन हैं। तो क्या होगा कि यहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव पार्ट कनेक्ट है, इसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ से पॉजिटिव जाएगा और पॉजिटिव जाते ही ये इस वाले प्लस को क्या करेगा, आगे की ओर फोर्स करेगा, क्योंकि ये अपोज करता है तो ये फोर्स करेगा कि जाइए आप आगे की ओर बढ़िए, इस तरीके से इस डायरेक्शन में। इसी तरीके से यहाँ पे जो नेगेटिव चार्ज होगा वो क्या होगा कि ये नेगेटिव चार्ज इस तरीके से यहाँ पर भी फोर्स करेगा, इसी तरीके से कि आप भी जाइए, आप इस डायरेक्शन में मूव करिएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे एरो के साइन आपको बना के दिखाई है। जब यहाँ पे फोर्स होगा तो यहाँ पे आपने देखा था कि यहाँ पे पोटेंशियल बैरियर एक जनरेट हो गया था और वो पोटेंशियल बैरियर क्यों जनरेट हुआ था, क्योंकि पी साइड में जो माइनॉरिटी कैरियर्स थे, माइनॉरिटी कैरियर्स कौन से थे, माइनस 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 और इधर प्लस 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 वाले तो आपने देखा कि फिर क्या होगा कि जो प्लस यहाँ से इन्होंने यहाँ से इस बैटरी के फोर्स ने इन प्लस वालों को आगे की ओर धकेला, तो ये यहाँ पे कोलाइड हो गए और कोलाइड होके इसने क्या किया कि ये पोटेंशियल बैरियर के इस वाले पार्ट को यहाँ पे कोलाइड करके न्यूट्रल कर दिया और एन साइड वाले में इस इलेक्ट्रॉन ने आकर के इसको कोलाइड करके न्यूट्रल कर दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि अब इनका प्रभाव कम ख़त्म हो गया, या कह सकते हैं कि इनका प्रभाव कम हो गया। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि ये पोटेंशियल बैरियर जो था, जो कि पोटेंशियल बैरियर था, ये टूट गया, यानी कि अब इसकी यहाँ पे उपस्थिति नहीं रही। इसीलिए तो कहते हैं कि जो सिलिकॉन होता है उसके लिए पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू जो होती है वो 0.7 होती है और जर्मेनियम के लिए 0.2 से लेकर के 0.3, यानी कि इतना मिनिमम वोल्टेज यहाँ पे चाहिए होता है। मान लीजिएगा अगर हमारा ये वाला PN Junction Diode जो है वो अगर सिलिकॉन से बना होता तो इसके लिए इस पोटेंशियल बैरियर को तोड़ने के लिए कम से कम 0.7 वोल्ट की ज़रूरत यहाँ पे आपको बैटरी के तौर पर देनी होती, तब ये जाकर के पोटेंशियल बैरियर टूटता और ये इलेक्ट्रॉन्स या जो भी होल्स हैं वो अपनी अपनी डायरेक्शन में मूव कर पाते। ठीक वैसे ही अगर ये जर्मेनियम से बना हुआ होता तो इसके लिए मिनिमम जो जो कि वैल्यू है वो 0.2 से लेकर के 0.3 के बीच की है, तो इतना आपको बैटरी से वोल्टेज अप्लाई करना होता हो पाता, तभी ये इलेक्ट्रॉन्स या जो होल्स हैं वो आगे की ओर मूव कर पाते और इसको तोड़ पाते। तो मान लीजिएगा हमने क्या किया, वोल्टेज यहाँ पे अप्लाई कर दिया अपना 2 वोल्ट का, और ये 2 वोल्ट जो है वो इसके पोटेंशियल बैरियर से ज़्यादा वोल्टेज है। तो ये पोटेंशियल बैरियर टूट गया और इस पोटेंशियल बैरियर के टूटने की वजह से क्या हुआ कि जो होल्स थे यहाँ के और जो भी होल्स थे यहाँ पे जा रहे थे वो अब आगे की ओर मूव करने लगेंगे। आगे की ओर मूव करेंगे, इस वजह से क्या होगा कि अब इसमें इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी होने लगेगी, यानी इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की क्या होगी, मोबिलिटी होने लगेगी। ये, ये एक दूसरे की ओर जाएंगे तो इसमें क्या होगा कि विद्युत का प्रवाह होने लगेगा, यानी कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी जो है वो फ्लो होने लगेगी। और ये इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है, क्यों हो रही है, क्योंकि ये फॉरवर्ड कंडीशन में आगे की ओर बढ़ रहे हैं, यानी आगे की ओर ये फॉरवर्डली बढ़ रहे हैं, ये यहाँ से फोर्स करके आगे की ओर जा रहे हैं, ना कि ये वाले पीछे की ओर नहीं आ रहे हैं, ये आगे की ओर जा रहे हैं। यहाँ पे आपके ये, अब आप सोचेंगे कि क्या होगा जब ये जा रहे जो कि जो सारे के सारे जो भी इलेक्ट्रॉन्स या होल्स उपस्थित थे वो सारे के सारे पहुँच चुके हैं। ये मान लीजिएगा जितने भी थे, मान लो एक एग्जाम्पल की तौर बात कर रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ 5 होल्स थे और यहाँ पे 5 इलेक्ट्रॉन थे। जैसे कि मैंने यहाँ पे इस तरीके से बना दिए कि आप समझिए कि यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं हम कि ये 4 इलेक्ट्रॉन थे और 4 ही यहाँ पे होल्स थे। अब ये 4 4 मिल गए और इन्होंने कोलाइड करके क्या किया, इनके बीच जब ये आगे की ओर बढ़े तो धारा तो प्रवाहित हुई हुई, साथ ही साथ इन्होंने कोलाइजन भी कर लिया तो इनका बॉन्ड बन गया। अब क्या होगा, अब क्या होगा कि यहाँ पे सारे जब भी इलेक्ट्रॉन ख़त्म हो जाएंगे, जो भी होल्स उपस्थित थे वो सब एक दूसरे से कोलाइड करके जब सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे तब क्या होगा, तब यहाँ पे बैटरी जो फोर्स लगा रही थी उस बैटरी की वजह से यहाँ पे हल्का सा पावर जो कि हीट जनरेट होगी और हीट की वजह से क्या होगा कि इस वाले साइड में, इस वाले साइड में क्या होगा, एक बॉन्ड टूटेगा, जो कि जो आपका सहसंयोजक बंध था ना, वो यहाँ पे अंदर जो भी था वो टूट जाएगा। वो उसके वजह से, टूटने की वजह से क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन जनरेट होगा और एक होल जनरेट होगा। कल मैंने आपको बताया था कि बॉन्ड कैसे टूटता है, परसों की क्लास में शायद बताया था कि बॉन्ड कैसे टूटता है और कैसे होल और इलेक्ट्रॉन जनरेट होते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन जनरेट हो गया, मान लीजिएगा ये इलेक्ट्रॉन हो गया और ये होल्स हो गया। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन जनरेट था वो तो माइनस होने की वजह से अब बैटरी के डायरेक्शन में आ गया, बैटरी क्योंकि प्लस दे रही है इधर और ये माइनस था, ये जो कि अब जैसे मान लीजिएगा कोई भी आपका बॉन्ड टूटता है तो वहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन बनेगा, एक होल बनेगा। तो ये इलेक्ट्रॉन जो था वो माइनस साइन था और इधर बैटरी का प्लस था, तो ये बैटरी के अंदर आ जाएगा और ये जो फिर क्या बचेगा कि यहाँ पे माइनस नहीं बचेगा, यहाँ पे ये माइनस था वो बैटरी के अंदर आ गया, अब बचा केवल यहाँ पे प्लस, तो ये प्लस इसकी ओर फिर से मूव करेगा। तो ऐसी बहुत सारी वहाँ पे हज़ारों की संख्या में कोवेलेंट बॉन्ड टूटते हैं, वो आगे की ओर बढ़ते हैं और इस तरीके से कंटिन्यूली बिल्कुल लगातार तौर पे वहाँ पे धारा प्रवाहित होती है। ये तो यहाँ की बात थी इस वाले साइड की। ठीक वैसे ही एन साइड में भी होता है, जब सारे इलेक्ट्रॉन ख़त्म हो जाएंगे तो फिर यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी की वजह से जो बैटरी की एनर्जी पावर दे रहे थे वहाँ की हीट की वजह से यहाँ पे बॉन्ड टूटेगा और बॉन्ड टूटने से क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन जनरेट होगा और एक होल जनरेट होगा। तो यहाँ पे जो होल जनरेट होगा, मान लीजिएगा ये होल जनरेट हो गया और ये इलेक्ट्रॉन जनरेट हो गया, तो जो होल था वो वाला क्या होगा कि यहाँ पे पॉजिटिव होने की वजह से बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर आ, अंदर की ओर आ जाएगा और जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बचा हुआ था वो इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में आगे की ओर मूव करेगा और इस वाले आने वाले होल्स की तरफ से ये आपस में कोलाइड कर लेंगे और बीच में ही क्या करेंगे, कोलाइड करके न्यूट्रल हो जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि इसके अंदर जो धारा है वो कंटिन्यूली फ्लो होती रहेगी। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था आपका फॉरवर्ड वाइस के बारे में। तो I think आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। DMRC में एक बहुत ही आसान सा क्वेश्चन आया था, यहाँ से आपसे पूछा गया था कि जब फॉरवर्ड वाइस को, जब भी हम PN जंक्शन को फॉरवर्ड वाइस कनेक्ट करते हैं तो बैटरी को कैसे कनेक्ट करते हैं, और, और बहुत ही आसान क्वेश्चन था और मैंने जब पेपर सॉल्व करवाया तो जिसकी भी आंसर की थी उस बच्चे ने इस क्वेश्चन को भी गलत कर दिया था। तो आप समझ सकते हैं कि इतने आसान से क्वेश्चन को गलत करना कहाँ से आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो फॉरवर्ड वाइज में आपको ध्यान रखना है कि इसके पी साइड वाले पार्ट को पॉजिटिव से और एन साइड वाले पार्ट को नेगेटिव से। इसको आप कैसे याद रखें, तो इसको पी मतलब पॉजिटिव होता है, पी मतलब प्लस होता है, इस तरीके से एन मतलब नेगेटिव होता है और एन का मतलब साइन क्या होता है, माइनस होता है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखें। अब इसके बाद बात करते हैं इसकी दूसरी टाइप की बाइसिंग को, जिसको कहा जाता है रिवर्स वाइस। रिवर्स वाइस क्यों कहते हैं इसको, क्योंकि हम इसको जो बैटरी का आपका टर्मिनल है उसको उल्टा कनेक्ट करते हैं, यानी कि फॉरवर्ड वाइज से जस्ट अपोजिट इसका कनेक्शन कर दिया जाता है। पी वाले साइड को हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे और एन वाले साइड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कुछ इस तरीके से, जैसा आप डायग्राम में देख रहे हैं वैसा यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपको बताया कि पी वाला जो पार्ट था वहाँ पर क्या था कि पॉजिटिव जो चार्ज थे वो यहाँ पर थे आपके इस मेजोरिटी में, इस तरीके से, और कुछ माइनस थे जो कि माइनॉरिटी में थे। इसी तरीके से एन जो पार्ट था वो क्या था, यहाँ पर इसमें इलेक्ट्रॉन जो थे वो मेजोरिटी में थे और जो होल्स थे वो माइनॉरिटी कैरियर्स थे। अब क्या होगा कि जितने भी प्लस हैं यहाँ पे वो सारे के सारे इस माइनस की ओर आकर्षित हो जाएंगे और इसकी वजह से यहाँ पे बैटरी के इस टर्मिनल पर सारे के सारे प्लस चले जाएंगे। इसी तरीके से इस वाले सिरे में जितने भी प्लस हैं वो सॉरी जितने भी माइनस हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आ जाएंगे अंदर बैटरी में, और यहाँ पे प्लस होने की वजह से अंदर इसमें जो होंगे न्यूट्रल हो जाएंगे। अब आपको पता है कि यहाँ से क्या हुआ कि जितने भी मेजोरिटी कैरियर्स थे वो ख़त्म हो गए, सिर्फ यहाँ पे माइनॉरिटी बचे। इसी तरीके से यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे माइनॉरिटी बचे और यहाँ पे भी माइनॉरिटी में प्लस प्लस बचे। तो इस तरीके से अब आपके माइनॉरिटी कैरियर्स ही बचते हैं। फिर क्या होता है, फिर ये होता है कि जो माइनॉरिटी कैरियर्स बचते हैं, अच्छा जब सारे जितने भी इसमें मोबिलिटी आयन थे वो तो सारे चले गए, इसकी वजह से क्या होगा कि जो जो भी डिप्लीजन लेयर थी उसकी चौड़ाई बढ़ जाती है। आपने देखा था कि फॉरवर्ड वाइज में बहुत ही कम एक पतली लेयर रहती है डिप्लीजन लेयर की, जबकि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो डॉटेड साइन आपको दिखाया गया है उसके बीच का हिस्सा ये पूरा खाली हिस्सा हो गया है, क्योंकि यहाँ पे जितना भी आपका मेजोरिटी कैरियर्स था वो सारा का सारा यहाँ पे बैटरी के अंदर चला गया। अब क्या होगा कि जब प्लस जो इस साइड वाला मेजोरिटी था वो इधर चला गया और इस साइड वाला जो मेजोरिटी था वो इधर चला गया, तो अब बचा क्या इधर, इधर माइनॉरिटी बचा, इधर माइनॉरिटी में माइनस माइनस बचेगा, इधर माइनॉरिटी में इधर माइनॉरिटी में माइनस माइनस, इधर माइनॉरिटी में प्लस प्लस बचेगा। अब क्या होगा कि जो इधर माइनस था उसका ये वाला माइनस इसको अपोज करेगा, इसको आगे की ओर भेजेगा कि अब आप आगे की ओर बढ़िए, इस तरफ में, इस डायरेक्शन में आगे की ओर बढ़िए। इसी तरीके से ये जो प्लस था वो भी इसको प्लस होने की वजह से इस डायरेक्शन में आगे की ओर बढ़ने के लिए कहेगा कि आप आगे की ओर बढ़िए, और फिर ये दोनों आगे बढ़ने लगते हैं। जैसे ही वोल्टेज का जो इस बैटरी का वोल्टेज ज़्यादा होता है तो ये आगे बढ़ने लगते हैं, आगे की ओर मूव करेंगे और फिर इनके बीच कोलाइजन होगा और इस तरीके से ये डिप्लीजन लेयर ब्रेक हो जाएगी। और डिप्लीजन लेयर की ब्रेक होते ही यहाँ पे इसमें करंट जो है वो फ्लो होने लगता है, और इसमें करंट बहुत ही माइनर फ्लो होता है, बहुत ही कम फ्लो होता है करंट, क्योंकि ये रिवर्स बाइसिंग है। आप देख रहे हैं माइनर क्यों होगा, क्योंकि इसमें माइनॉरिटी ही पाए जाते हैं, फिर मेजोरिटी तो अंदर चले गए बैटरी के, बचे सिर्फ इसमें माइनॉरिटी, और उस माइनॉरिटी की वजह से जो करंट की वैल्यू होती है वो फॉरवर्ड वाइज में अगर हम कंपेयर करें तो बहुत ही कम होती है। फिर क्या होगा कि जो सारे के सारे जब इलेक्ट्रॉन या होल्स चले जाएंगे इसके अंदर, तो यहाँ पर क्या होगा कि जो बैटरी है उसका वोल्टेज अप्लाई होने की वजह से यहाँ पर जाएगी, यानी कि एनर्जी जनरेट होगी जो कि हीट के फॉर्म में होगी। और फिर क्या होगा कि जो यहाँ पर बॉन्ड थे, जो यहाँ पर सहसंयोजक बंध थे, वो टूटेंगे, और उसकी वजह से अगर एक सहसंयोजक बंध टूटता है तो वहाँ पर एक होल जनरेट होता है और एक इलेक्ट्रॉन वहाँ पे जनरेट होता है। मान लीजिएगा यहाँ पर इस सिरे पर अगर सहसंयोजक बंध टूट रहा है तो एक होल बनेगा, एक एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं इसलिए हमने एक, एक की यहाँ पे बात की है, तो एक होल बनेगा, एक और एक इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होगा। जो भी होल होगा वो तो इस बैटरी के सिरे से यहाँ पर प्लस और यहाँ पे माइनस होने की वजह से इस बैटरी के सिरे की ओर आकर्षित हो जाएगा, और ये होल जो होगा, सॉरी जो इलेक्ट्रॉन होगा वो पी साइड के लिए क्या कहलाएगा, माइनॉरिटी। और इसी तरीके से ये अपने आप उत्पन्न होते रहते हैं और इसमें करंट लगातार फ्लो होती रहती है। फिर क्या होता है, अगर बैटरी का जो वोल्टेज है वो बहुत ज़्यादा है, लगभग अगर आपने इसे मान लो पहले दो वोल्ट पर ऑपरेट किया था, एक एग्जांपल की बात कर रहे हैं, फिर आपने फाइव वोल्ट पर ऑपरेट कर दिया इसको, या आपने एट वोल्ट पर ऑपरेट कर दिया, तो क्या होगा कि ज़्यादा यहाँ पे हीट जाएगी और ज़्यादा हीट होने की वजह से फिर ये जो सहसंयोजक बंध होंगे वो ज़्यादा संख्या में टूटेंगे और उसकी वजह से करंट जो होगा वो ज़्यादा फ्लो हो जाएगा। और जब सहसंयोजक बंध ज़्यादा टूटने लगते हैं तो उस स्टेज को क्या कहा जाता है, उसको ब्रेकडाउन कहा जाता है। इसीलिए आपने एक टर्म सुनी होगी कि वहाँ पर जो रिवर्स वाइस होती है वो ब्रेकडाउन होने की वजह से वहाँ पर करंट जो है वो फ्लो होनी ज़्यादा, उसकी क्वांटिटी यानी कि जो करंट है वो ज़्यादा फ्लो होने लगती है। तो ये जो ब्रेकडाउन था, इसी ब्रेकडाउन की वजह से इसमें करंट की संख्या या करंट की जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ्लो हो जाती है। कुछ अब यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो आपसे सीधा सीधा पहले तो यही पूछ लिया जाएगा कि इसका जो बाइसिंग में जो आप कनेक्शन करते हैं बैटरी को कैसे जोड़ते हैं, तो पी साइड वाले पार्ट को माइनस से जोड़ेंगे और एन साइड वाले पार्ट को प्लस से जोड़ेंगे। तो इस तरीके से आपका जो वाइसिंग होगा उसको कहा जाएगा रिवर्स वाइसिंग। अब अगर हम इसकी वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स बनाएं यहाँ पर तो कुछ इस तरीके से बन जाएगी। वी आई कैरेक्टरिस्टिक क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये वोल्टेज और करंट के बीच की जो ग्राफिकली इसकी डिपेंड करते हैं, जो कि हम इसको डिनोट करते हैं, उन चीज़ों को यहाँ पे दर्शाया जाता है कैरेक्टरिस्टिक के माध्यम से। इसको अभिलक्षण कहा जाता है हिंदी में। और ये क्यों ज़रूरी है, तो यहाँ से आपको थोड़ा सा समझना होगा, क्योंकि हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन बन के आ जाए आपके एग्जाम में। तो इसके लिए क्या करेंगे, इस तरीके से आप एक देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वैल्यू होगी ये वैल्यू यहाँ पे वोल्टेज की होगी, और यहाँ पर जो वैल्यू होगी वो वोल्टेज सॉरी यहाँ पे करंट की वैल्यू होगी। इसी तरीके से इस डायरेक्शन में देखेंगे तो जो वोल्टेज की वैल्यू होगी वो माइनस में होगी, और यहाँ पे देखेंगे तो जो करंट की वैल्यू होगी वो इस तरीके से यहाँ पे माइनस में होगी। तो ये आगे लिख देते हैं यहाँ पे, ये माइनस हो गया और ये आई माइनस हो गया। अगर हम फॉरवर्ड वाइस की बात करें, फॉरवर्ड वाइस यहाँ पे ध्यान देना, ये हम फॉरवर्ड वाइस की बात कर रहे हैं, तो आप इसे आराम से नोट कर लेना। तो इस तरीके इस तरीके के सेक्शन में अगर आप देखेंगे, यहाँ पर इस फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखेंगे तो यहाँ पे जो आपका ग्राफ आपको मिलता है वो कुछ इस तरीके का ग्राफ मिलता है कि एक सर्टेन वोल्टेज पर, यहाँ पे वोल्टेज की वैल्यू दी गई है, कुछ भी हो सकती है वो एक या दो या तीन, इस तरीके से एक जो फिक्स वोल्टेज पर जो इसमें फॉरवर्ड वाइज में करंट फ्लो होती है, एक जब जैसे ही इसमें फिक्स वोल्टेज आ जाता है, जैसे पोटेंशियल बैरियर को तोड़ के ये वोल्टेज यहाँ पे अप्लाई हो जाता है, तो फिर करंट की वैल्यू ये देख सकते हैं इस तरीके से बहुत हाई लेवल तक पहुँच जाती है। इसी प्रकार से ये वाला आपका फॉरवर्ड वाला पार्ट हो गया। और अगर हम रिवर्स बाइसिंग की बात करें तो रिवर्स बाइसिंग में क्या होगा कि कुछ इस तरीके की कैरेक्टरिस्टिक्स आपको मिलेगी कि पहले तो इसमें कुछ भी करंट फ्लो नहीं होगी, पर जैसे ही यहाँ पे आपका वोल्टेज आप बढ़ाते हैं तो वोल्टेज के बढ़ने की वजह से थोड़ी बहुत करंट इस लाइन में आप देख रहे होंगे करंट एक जो करंट की वैल्यू है वो बिल्कुल फिक्स हो गई है। फिक्स का मतलब कि कुछ वोल्टेज तक ये वैल्यू एक यानी कि एक कांस्टेंट वैल्यू हो गई है कि एक ही वैल्यू यहाँ पे फ्लो हो रही है। फिर जैसे ही आप थोड़ा सा और वोल्टेज बढ़ाते हैं, जैसे मैंने आपको वहाँ पे बताया था कि आठ वोल्ट किया या पाँच वोल्ट किया, एक एग्जाम्पल के तौर पे बताया था वहाँ पे, हर एक डायोड के लिए ये वैल्यू अलग अलग होती है। तो जैसे ही आप एक जो इसका कांस्टेंट वोल्टेज होता है उससे आप थोड़ा सा भी वैल्यू को बढ़ाते हैं तो फिर ब्रेक डाउन हो जाता है। और ब्रेक डाउन होने की वजह से यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो यहाँ पे ये पॉइंट जो दर्शा रहा है एकदम से यहाँ पे वैल्यू जो बढ़ चुकी है ये ब्रेक डाउन को दर्शाता है। तो आपके एग्जाम में क्या क्वेश्चन आएगा, आपसे यहाँ पे एक ग्राफ बना दिया जाएगा। मान लीजिएगा कोई भी ग्राफ आपसे पूछ लिया जाता है, इतना ग्राफ सॉरी इतना ग्राफ आपसे पूछ लिया, बताइए ये जो ग्राफ जो कैरेक्टरिस्टिक को दर्शा रहा है ये ग्राफ कौन से बाइसिंग को दर्शाता है। तो आपको बताना ये फॉरवर्ड बाइस के तौर पे जब फॉरवर्ड बाइस कनेक्ट होता है डायोड तब इस तरीके की कैरेक्टरिस्टिक को दर्शाता है। और फिर आपसे अगर हो सकता है ये भी वैल्यू को पूछ ले, ये वाला ग्राफ आपको दे दिया एग्जाम में कि बताइए यहाँ पे ये कौन सी कैरेक्टरिस्टिक को दर्शा रहा है, तो ये रिवर्स बाइसिंग के दौरान इस तरीके की जो भी इसका बिहेवियर होता है वो शो करता है कुछ इस तरीके से। एक क्वेश्चन और आता है एग्जाम में कि जो बताइए PN Junction Diode का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो किन दो वैल्यू को डिनोट करता है, तो वो वोल्टेज और जहाँ पे इसकी करंट और वोल्टेज इन दो वैल्यू के बीच हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक को बनाते हैं। तो ये तीन चार क्वेश्चन यहाँ से बन के आते हैं और प्रीवियस एग्जाम में भी इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। सो आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी, फॉरवर्ड वाइज क्या होता है, रिवर्स वाइज क्या होता है, इनके बीच जो कैरेक्टरिस्टिक होती है वो क्या होती है, किस तरीके का बिहेवियर दर्शाती है। और इसके बाद हम बात करते हैं आइडियल डायोड की। आइडियल डायोड क्या होता है? आइडियल डायोड कुछ नहीं है, ये एक हिंदी में अगर इसकी बात करें तो इसको कहा जाता है आदर्श डायोड। आदर्श मतलब एक ऐसी चीज़ जिसकी बिल्कुल इसमें कोई गलती ना हो, कुछ भी इसमें ख़राब ना हो, कुछ भी इसके अंदर कोई हानि ना हो, और इसका जो जिस पर्पस के लिए इसका बनाया गया है सिर्फ उसी पर्पस को ये शो करे, उसको हम आइडियल कहते हैं। ठीक वैसे ही आइडियल डायोड में क्या होगा कि ये जो है फॉरवर्ड बाइस में आइडियल, अगर आइडियल डायोड की बात कर रहे हैं हम तो ये फॉरवर्ड बाइस में ही इसको एक कंडक्टर की तरह बिहेव करना चाहिए, एक अच्छे कंडक्टर की तरह, यानी कि इसमें कोई रेजिस्टेंस फ्लो नहीं होना, रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, किसी भी तरीके से इसमें वोल्टेज ड्रॉप नहीं होना चाहिए। तो अगर ये फॉरवर्ड बाइस है तो एक अच्छे से कंडक्टर की तरह इसको काम करना चाहिए, और अगर ये रिवर्स बाइस है तो एक इंसुलेटर की तरह काम करना चाहिए। यानी इंसुलेटर का मतलब कि इंसुलेटर में देखा होगा कि कोई भी करंट फ्लो नहीं होती है, तो ठीक वैसे ही अगर इसको रिवर्स बाइस कर दें तो ये इंसुलेटर की तरह काम करना चाहिए। ये तो एक परिकल्पना होती है, एक यानी कि वास्तव में तो ऐसा संभव नहीं है, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, पर एक परिकल्पना करनी जा, की जाती है कि ऐसा अगर होता तो ये क्या होता कि आदर्श तौर पर, आइडियल तौर पर कुछ इस तरीके का बिहेव दर्शाता। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आइडियल डायोड जो होता है, आपसे क्वेश्चन कर लिया जाएगा कि बताइए जो आइडियल डायोड होता है वो एक फॉरवर्ड वाइस में किस तरीके का बिहेव करता है। वहाँ पे ऑप्शन होंगे कंडक्टर, इंसुलेटर, सेमी कंडक्टर या उस तरीके से। तो आपको अब बहुत से बच्चे वहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये तो डायोड की बात की गई है, जबकि वो देखते नहीं है कि किस डायोड के बारे में पूछा गया, आइडियल डायोड के बारे में पूछा गया है। और आइडियल डायोड जो होता है वो फॉरवर्ड वाइस में एक कंडक्टर की तरह बिहेव करता है। ठीक वैसे ही अगर आपसे क्वेश्चन कर लिया जाए कि जो आइडियल डायोड है वो अगर रिवर्स वाइज कनेक्ट है तो वो किस तरीके से बिहेव करना चाहिए, तो वो insulator as a insulator behave करना चाहिए उसको। तो ऐसी दोनों कंडीशन यहाँ पे फॉलो, अगर हम नॉर्मल डायोड की बात करें जो भी प्रैक्टिकली हम यूज करते हैं, तो ये दोनों स्थिति इसमें आइडियल स्टेज पर नहीं मिलती हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि जो आइडियल है वो तो वास्तव में होता ही नहीं है, बस एक परिकल्पना होती है। अब बात करते हैं यहाँ पे जीनर डायोड की। जीनर डायोड क्या होता है? जीनर डायोड जो है वो क्या करेगा कि रिवर्स बाइस में हम इसका काम करते हैं, यानी कि जीनर डायोड को रिवर्स बाइस कनेक्ट किया जाता है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और इसमें जो वोल्टेज पर ब्रेक डाउन हो जाता है, जब ब्रेक डाउन हो जाता है इसी स्टेज पर ये काम करता है। और जीनर डायोड का जो उपयोग है वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। और अगर ये सिक्स वोल्ट से कम पर है तो इसके जंक्शन में जो ब्रेकडाउन हो रहा है उसको जीनर इफेक्ट कहते हैं। इस बात को समझना होगा आपको कि जैसे यहाँ पे यहीं पे समझ लेते हैं, मान लीजिएगा ये आपका एक जीनर डायोड है, एज अ एग्जांपल के तौर पे ले लेते हैं। तो ये जीनर डायोड है, मान लो एक एग्जांपल की बात कर रहे हैं। तो जीनर डायोड क्या होता है, रिवर्स वाइज ही कनेक्ट होता है। तो सबसे पहले आपको बताया था कि जीनर ब्रेकडाउन क्या होता है। आपको समझना है कि जीनर जो ब्रेकडाउन है वो क्या होता है, जीनर ब्रेकडाउन, ठीक है। जीनर ब्रेकडाउन क्या होता है कि जब ये वोल्टेज को आप बढ़ाते हैं, छः वोल्ट के आसपास करते हैं, तो इस बैटरी की हीट की वजह से यहाँ पे जो बॉन्ड है, जो भी बॉन्ड पाए गए हैं वो बॉन्ड टूटते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड टूटते हैं और वो होल्स और इलेक्ट्रॉन को फ्री करते हैं। फिर जो होल्स होते हैं वो तो इस बैटरी के सिरे पर आ जाते हैं और इलेक्ट्रॉन आगे की ओर मूव करते हैं। ठीक वैसे ही यहाँ पर भी होता है। ये तो बात हुई जीनर ब्रेकडाउन की। अब एवलांच ब्रेकडाउन क्या होता है? एवलांच ब्रेकडाउन ये होता है कि जो होल्स यहाँ पे या जो भी इलेक्ट्रॉन इस पार्ट के अंदर मूव कर रहे थे, फिर उनकी मोबिलिटी एनर्जी की वजह से, उनकी खुद की एनर्जी की वजह से, जो भी इलेक्ट्रॉन यहाँ पे अंदर थे उनकी खुद की एनर्जी से वजह से उसी एनर्जी का यूज़ करके यहाँ पे दूसरे बॉन्ड अपने आप टूटने लगते हैं। इस स्टेज को कहा जाता है एवलांच ब्रेकडाउन। समझना इस पॉइंट को। जीनर ब्रेकडाउन क्या है? जीनर ब्रेकडाउन में बैटरी का रोल होता है कि बैटरी की हीट की वजह से ये टूटते हैं कोवैलेंट बॉन्ड। लेकिन एवलांच ब्रेकडाउन क्या होता है कि जब जीनर ब्रेकडाउन हो जाता है तो ये बॉन्ड जब टूट जाते हैं तो इसमें इलेक्ट्रॉन या होल्स जो भी हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे, और फिर जब इनकी मोबिलिटी चार्ज होती है, यानी कि जो इनकी गति होती है, उस गति की वजह से जो भी एनर्जी उस वहाँ पे उसके अंदर जनरेट होती है, उसी एनर्जी की वजह से, उसी हीट की वजह से फिर उसके अंदर अपने आप बॉन्ड टूटेंगे, कोवैलेंट बॉन्ड टूटेंगे, और उसको कहा जाता है एवलांच ब्रेकडाउन। I think दोनों कॉन्सेप्ट को आप समझ गए होंगे अब। तो यहाँ पे यही है कि जो 6 वोल्ट से कम पर जब इसके जंक्शन में ब्रेकडाउन होता है तो उसको जीनर इफेक्ट कहते हैं। यानी कि अगर इसके वोल्टेज में जो हम बैटरी अप्लाई कर रहे हैं, जो इसका बाइसिंग में जो बैटरी अप्लाई कर रहे हैं, अगर उसका वोल्टेज 6 वोल्ट है और उसकी वजह से जो ब्रेकडाउन हो रहा है उसको उसको कहा जाता है जीनर, यानी कि ये बैटरी की वजह से ही हो रहा है। लेकिन अगर 5 से 8 के बीच, यानी कि 8 भी कह सकते हैं आप, 5 नहीं कह सकते, 6 से ज़्यादा भी कह सकते हैं, कई बार 5 से 8 के बीच की रेंज की दे देते हैं यहाँ पे, तो आप समझ सकते हैं उस बात को कि 5 से अगर 8 के बीच जीनर ब्रेकडाउन में जो ब्रेकडाउन होता है उसमें जीनर तो होता ही है, उसके साथ साथ एवलांच ब्रेकडाउन भी होता है, यानी कि इन दोनों ब्रेकडाउन की वजह से वहाँ पे करंट फ्लो होती है। तो इन दोनों बातों को आप समझ गए होंगे आई थिंक. और एक पॉइंट और यहाँ पे नोट कर लीजिएगा कि जो जीनर ब्रेकडाउन होता है उसका जो पोटेंशियल बैरियर होता है वो 0.3 वोल्ट के आसपास होता है, 0.3 से लेकर के 0.5 के बीच की रेंज का होता है। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। कहने का मतलब ये है कि इसमें जो वोल्टेज ड्रॉप होगा, वोल्टेज ड्रॉप का मतलब क्या है कि ये खुद अपने अंदर जो वोल्टेज है वो कुछ वोल्टेज रेजिस्टेंस की वजह से ख़त्म कर देगा, तो यही वोल्टेज ड्रॉप होता है। तो वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, वो 0.3 से लेकर के 0.5 की रेंज के बीच होता है। जीनर जो डायोड होता है उसका अगर हम यहाँ पे सिंबल की बात करें तो इसका सिंबल कुछ इस तरीके हो, का होता है। सिंबल आपको याद रखना है, सिंबल भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। कुछ नहीं, आपको इसका याद रखने का सिंपल सा तरीका है कि ये डायोड है आपका, और आपको पता है कि जीनर की स्पेलिंग कैसे शुरू होती है, जेड से शुरू होती है। तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में जेड बना देना है। ये देख रहे हैं ना आपकी, ये जेड की तरह बन गया है, और इस तरीके से इसका ये पार्ट ले लिया और इसका ये पार्ट ले लिया, और इसको रिवर्स बाइसिंग कनेक्ट करते हैं तो ये इसका जो है ये सिंबल है। बहुत ही आसान तरीके से आपको मैंने सिंबल बनाने का इसका तरीका भी बता दिया है, तो अब आपको हमेशा के लिए यह सिंबल याद रहेगा। तो यही होता है ये इसका जीनर डायोड। तो आज की क्लास का यहीं पे कंप्लीट करते हैं, और जाते जाते अगर आप टेक्नीशियन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के लिए आप हमारे hand written PDF notes course को ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स मैंने खुद डिज़ाइन किया है, आपको इसमें कंप्लीट थ्योरी मिलेगी आपके टॉपिक में, कॉम्प्रेहेंसिव तरीके से, बहुत ही आसान भाषा में आप इसे समझ पाएंगे। कॉम्प्रेहेंसिव तरीके से, या यानी कि कह सकते हैं कि एक जो भी आपका जितने जो चीज़ें आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी, यानी कि सारी चीज़ें कवर होंगी। ये नहीं है कि कुछ छूट रहा है। ये मतलब है कॉम्प्रेहेंसिव का कि आपके एग्ज़ाम के रेलेवेंट में क्या चीज़ें हैं वो आपको इस कोर्स में मिलेगा। इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिलेंगे, साथ ही साथ जहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं वो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। और आप इसको प्राप्त करने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, बाकी की जानकारी आपको यहीं से मिलेगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना और वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर ज़रूर करना। So thank you for watching.